हिमालय में लगातार सूख रहे जल स्रोतों को लेकर वैज्ञानिक भी चिंतित हैं। लिहाजा वैज्ञानिक अब गंगा बेसिन क्षेत्र में झरने, झीलों और नदियों के स्रोत सूखने के कारणों की पड़ताल में जुटे हैं। दरअसल जल स्रोतों के सूखने से पेयजल का संकट बढ़ रहा है। देखिए ये रिपोर्ट।
हिमालय गंगा, यमुना और ब्रह्मपुत्रा जैसी बड़ी नदियों का स्रोत है, जिनमें ग्लेशियरों से निकलने वाले जल के साथ साथ बरसात में जमा हुआ भूजल भी रहता है। लेकिन बीते कुछ सालों में यहाँ ऐसे कई जल स्रोत सूख गए हैं जो नदियों के लिहाज से महत्वपूर्ण थे। इनमें कई धारे, गधेरे और झरने शामिल हैं। गंगा बेसिन में ये हालात एक दो जगहों पर नहीं बल्कि पूरे मध्य हिमालय में नजर आ रहा है। इसकी वजह जानने के लिए अब वैज्ञानिक सूखते जल स्रोतों पर अध्ययन कर रहे हैं ताकि नदियों के जल स्रोतों को बचाया जा सके।
इसके अध्ययन के वैज्ञानिक अगर दृष्टिकोण से देखें तो हम लोग इन स्प्रिंग्स को रेजुनेट करने के लिए ये देखा आइसोटोप है या हाइड्रोजियोकेमिकल जियोकेमिकल स्टडीज होती हैं, इनका हम लोग प्रयोग करते हैं। मुख्यतः गंगा बेसिन पे कार्य कर रहे हैं और हमारा फोकस है कि हर डिस्ट्रिक्ट में गढ़वाल हिमालय के दो कुछ स्प्रिंग्स को लिया जाए पायलट परियोजना के तौर पे और उन पर फिर कार्य किया जाए।
असल में हिमालय के गंगा बेसिन में जल स्रोत सूखने से उसमें पानी की कमी हो रही है, जिससे भविष्य में बड़ा जल संकट खड़ा हो सकता है। अब वैज्ञानिक अपने शोध के जरिए ये जानने की कोशिश करेंगे कि हिमालय में जल की उपलब्धता क्या है और अगर ये घट रहा है तो भविष्य में नदियों पर इसका क्या असर पड़ेगा। साथ ही वैज्ञानिक ये जानने की भी कोशिश करेंगे कि जो जल स्रोत सूखे हैं या जिनमें पानी कम हुआ है, उनमें पानी की उपलब्धता कहाँ से थी और किन वजहों से पानी स्रोतों तक नहीं पहुंच पा रहा है, और अगर ये जलवायु परिवर्तन के चलते हुआ है तो इसका भविष्य पर क्या असर पड़ेगा, इसकी पड़ताल भी की जाएगी।
हाँ, ये निश्चित रूप से गंभीर विषय है, क्योंकि ज़मीन के अंदर पानी नहीं उतरेगा या पानी वापस नहीं निकलेगा तो जो हाइड्रोलॉजिकल स्टेट है या हाइड्रोलॉजिकल बैलेंस है वो तो डगमगाएगा ही। साथ ही साथ अगर ज़मीन के अंदर पानी नहीं उतरता है तो बाढ़ की भी संभावनाएं बढ़ती हैं और जैसे जैसे बाढ़ की संभावना बढ़ेगी तो नुकसान भी आपका बढ़ता जाएगा। इसके लिए ज़रूरी है कि हम प्रॉपर मात्रा में या सही मात्रा में जल जो पानी है वो ज़मीन के अंदर जाए।
वैज्ञानिक अपने शोध के दौरान गंगोत्री से ऋषिकेश तक के गंगा बेसिन में शोध करेंगे, जिससे हिमालय के अनजान पहलुओं के भी सामने आने की उम्मीद है। असल में बीते कुछ वक्त में हिमालय में न केवल जल स्रोत सूखे हैं बल्कि कई तरह की वनस्पतियां भी खत्म हो गई हैं और ये बड़ा बदलाव चिंता की वजह बन रहा है।
Dehradun से सोनू सिंह के साथ bureau report, India twenty four seven.
Uttarakhand का गठन हुए सोलह साल बीत चुके हैं, लेकिन राज्य के हालात इन सोलह सालों में बेहतर होने के बजाय खराब ज्यादा हुए हैं। हालांकि प्रदेश में जो भी सरकार आती है वो विकास के दावे करती है, इसके लिए जी डी पी का हवाला दिया जाता है। लेकिन एक तस्वीर हम आपको दिखाने जा रहे हैं जिससे आप खुद ही अंदाजा लगा लेंगे कि बीते सोलह सालों में प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों में कितना विकास हुआ है। देखिए ये रिपोर्ट।
ये है पौड़ी के यमकेश्वर विधानसभा का पोखरी अजमेर। इस गांव से दुनिया अनजान है और शायद ही कोई यकीन करे कि जिस पौड़ी जिले में लैंसडाउन जैसा टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, उसे जिले की एक तस्वीर ऐसी भी हो सकती है। यहाँ लोग बेहद कठिन हालात में जी रहे हैं। ये गांव जिला मुख्यालय पौड़ी से करीब एक सौ पचास किलोमीटर की दूरी पर बसा है। यहाँ के लोगों को कोटद्वार रेलवे स्टेशन तक पहुँचने में सत्तर किलोमीटर दूर पहुँचना पड़ता है। सड़क इस इलाके के इंटर कॉलेज तक पहुँचती है, उसके आगे का सफर पैदल ही तय करना पड़ता है। यानी एक गांव को औसतन चार से पाँच किलोमीटर पैदल चलना पड़ता है।
पिछले पाँच साल में सरकार इस क्षेत्र के लिए कुछ करने के लिए भी तैयार। यहाँ पे इस सिमलना न्याय पंचायत के अंदर तीन ग्राम सभाएं ऐसी हैं जो कि बाकी खंड ग्रामों को भी जोड़ती हैं। अनेक प्रकार की दिक्कतें हो रही है। यहाँ पे जंगली जानवरों का भी प्रकोप रहता है। अगर किसी को जंगली जानवर ने घायल कर दिया, उसको लाने के लिए भी परेशानी होती है। चारपाई में रख के लाना पड़ता है, कुर्सियों में रख के लाना पड़ता है। बड़ी परेशानी होती है। सड़क न होने के कारण पलायन भी हो रहा है।
पौड़ी के पोखरी अजमेर इलाके में राशन पहुंचाना भी आसान नहीं है। यहाँ ग्रामीण पोखरी अजमेर इंटर कॉलेज तक टैक्सियों के जरिए सामान ले जाते हैं, फिर आगे के लिए पारंपरिक साधनों पर ही उन्हें निर्भर रहना पड़ता है। यानी खच्चरों के जरिए गांव तक सामान पहुंचाया जाता है। लेकिन इस पूरी कसरत में उन गांव के लोगों की तकलीफ बढ़ जाती है जो ज्यादा दूरी पर बसे हैं।
यहाँ से कम से कम तीन किलोमीटर होगा वहाँ केस्टा गाँव।
तो वहाँ सड़क नहीं पहुँची अभी तक?
नहीं, सड़क नहीं पहुँची वहाँ।
तो ये खच्चर से ही माध्यम से सामान जाता है।
हाँ, खच्चर से जाता हम।
उत्तराखंड में बीते सोलह सालों में करीब चालीस लाख लोगों ने पहाड़ छोड़ दिए हैं, जिस पर अक्सर चर्चा भी होती है। लेकिन ये पलायन क्यों हो रहा है, इसे जानने की किसी के पास फुर्सत नहीं है। खासकर राजनीतिक दलों के लिए ये चुनावी मुद्दे से ज्यादा कुछ नहीं। लेकिन जो तकलीफ पोखरी अजमेर क्षेत्र के ग्रामीणों को हो रही है, अगर उस पर ध्यान नहीं दिया गया तो आने वाले दिनों में इस इलाके में भी पलायन को बढ़ावा मिलेगा। पौड़ी से दीपांकर भट्ट के साथ bureau report, India twenty four seven.